हाई फ्रेंड्स में अकांचे सनमा जी की वितकांशा में आपका स्वागत करती हूँ मद्यप्यदेश डेली करेंट में आज हम 12 जनवरी 2024 का करेंट पढ़ने वाले हैं सुपर डुपर प्रश्णों का कलेक्शन है आज का एक टॉपिक सुक्षिता सर्विक्षन है जिसको मैंन करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं साथ में हलुआ प्रेश्ण भी पढ़ेंगे MPG के और एक कोशन आपके लिए भी रहेगा जो आपको देना रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं नियू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा और वीडियो को से पेलिग्रामगरूब फेस्बुक ट्विटर इंस्टा से भी जोर जाईएगा कोशन है पहला हाली में किये स्वक्षिता सर्वेक शड में मध्यप्रदेश को कौन सा इस्थान प्राप्त किया है मतलब राज्यों की स्रेडी में कौन से नंबर पर मध्यप्रदेश स्वक्ष तो राज्यों की स्रेडी में देखा जाए तो जो मध्य प्रदेश का ist paranए वो स्थान है पहले इस्थान की बात की जाए तो पहले इस्थान महारास्ता और दूसरे पह less donated ऑफ तीसरे पह6डर के तीनो has इसके बारे में कुछ पढ़ लीते हैं रास्टपती स्रीमती दौपती मुर्मूने आज दिल्ली इस थे तो दिल्ली में भारत मंडपम बनाया गया है उसमें आयो जिस स्वक्ष सर्विक्षन पुरुसका समहारों में बर्ज 2023 का सबसे स्वक्ष सहर का पुरुसकार मिला है तो यह स्वक्ष सहर बना है दूसरी नंबर पर कौन है दूसरी नंबर पर कौन है तुसरी नंबर पर सूरत है और पहले नंबर पर कौन आया है इन दौर continuation है और यह पहला है इसा सहर है जो लगातार गया कि जाओ Avant के नेत्तों में ये पुरुसकार प्राप्त हुआ है और ये हर जो मद्धप्रदेश का निवासी है उसके लिए बहुत बड़ी बात है इतने बड़े भारत में इंदॉर सहर को साथ इवार्य पुरुसकार मिला है इसके बाद ये अगला कोशन भी बहुत महत्मून है बहुत बाद में भोपाल प्रथम आया है और साथ सेवन इस्टार रेटिंग के साथ कौन प्रथम आया है साथ वी बार इंदॉर सबसे स्वक्ष राज्यों की सेड़ी में दोतिय स्थान किसको प्राप्त हुआ है मध्य प्रदेश को महाराष्ट को प्रथम मिला है और तिर् बार प्लस डवल प्लस नहीं बार प्लस घोशत किया है तो सैवन शहरों को सेवन अध्यों इसके साथ सेरों को वाटर प्लस मिला है याद रखना कौन-कौन से यह मैंने लास्ट वीदियो में स्वक्षथा-सर्विक्षर्ण के पूरा का पूरा बता दिया है वो देख लीज प्लस क्या होता है ये भी मैंने आपको कराया था तो 361 सहरों को ODF डवल प्लस और 3 सहरों को ODF प्लस मिला है इसके अलावा साथ सहरों को केबल ODF का दर्जा मिला है बाटर प्लस कितने हैं साथ सहर ODF डवल प्लस कितने हैं 361 सहर ODF प्लस कितने हैं 3 सहर और 7 सहरों को ODF का दर्जा प्राप्त है प्रदेश में एक 7 स्टार है और एक 5 स्टार है एक 7 स्टार कौन है इंडॉर है एक 5 स्टार कौन है बोपाल है इसके अलावा 24 मध्य प्रदेश के 24 सहर 3 स्टार है याद रखना 3 स् 24 और 132 जो है बन स्टार गार्वेट 3 सहर है एक 1 होता है एक 3 स्टार होता है 5 स्टार होता है एक 7 स्टार होता है 1 स्टार कितने आए मद्धपदेश के सहर 132 आए है बन स्टार कितने आए है 132 3 स्टार कितने आए है 24, 5 star कितने आया है, 1, और 7 star कौन आया है, 1, मतलब 7 star भी केवल एक को मिला है, इंदौर को 5 star भी केवल एक को मिला है, भोपाल को, इसके अलावा 3 star 24 सहर को मिले है मध्यप्रदेश के और 1 star है वो 132 सहरों को मिले है ये सब भी fact याद रखेगा अब ये कोशन इसी का बन गया स्वक्षेता सर्वेक्षार में मध्यप्रदेश के कितने सहरों को 3 star मिला है 24 सहरों को मिला है आप से पूछे स्वक्षता सर्वेक्षन में मध्य पिदेश के कितने सहरों को वन स्टार मिला है तो वन स्टार मिला है 132 सहरों को मतलब गार्वेज फ्री सहर है यह स्टार किसलिए मिले है गार्वेज फ्री यहां से गार्वेज फ्री हो गया है मतलब मुझे प्राप्त हुआ है देखो ये पूरे देश में पाँचवा इस्थान है और मध्यपरदेश में फाइव स्टार रेटिंग बाला पहला है और पूरे देश की बात की जाए तो फाइव स्टार रेटिंग में पाँचवा इस्थान प्राप्त हुआ है किसको मध्यपरदेश के भ गड़ है और प्रिदेश के 15,000 से 20,000 जनसंख्या वाले सहरों में इस बुध्री को पश्चिमी जोन में सबसे स्वक्ष सहर का पुरुसकार मिला है यह याद रखना इसके वाद अगला है एक लाग से कम जनसंख्या वाले सहरों में एक लाग से कम है यह नौरोजाबाद और अ जल्दी से मुब कर रहे है जल्दी से सवक्ष गांज की तरह बढड़ रहा है फास्ट इमाजया वॉविंग सिटीज र्ड़ी मं नोरोजाबात को प्रथम और अमर कंटक को धुति BO spend याद रखना फास्ट मॉविंग सिटी उरड़ी में नौरोजाबात प्रथम है और और अमरकंटक दोतिये है यह ऐसे सहर है जिनकी जो जनसंक्या है वह एक लाग से कम है इसके बार अगलाओी बहुत important है महू ने सब्से स्वक्ष कैंटॉर्ण बूट का खिताब हासिल किया है मध्येपिदेश के किस सहर ने सब्से स्वक्ष कैंटॉर्ण कि यहां पर डोक्टर अंबेट का रास्टी सामजिक विज्ञान संस्थान भी महुंने और इसी ने सब्से स्वक्ष कंटें में बोड को खिताब हासिल किया है तो एक लाग से कम संख्या वाली एक लाग से कम जो जन संख्या उसमें फास्ट मुविंग जो सिटी है उनमें प्रथम कौन है नौरोजाबाद अमरकंटक को दूतिय इस्थान मिला है फाइव इस्टर गार्वेज श्रेणी में पांचवे इस्थान पर भोपाल देश में और मध्यप इसके राजपाल है हाली में उन्होंने परिवाजर का सुभारम किया है तो यह परिवाजर का सुभारम कहां पर किया है भोपाल में किया है भोपाल में गोहर महल है जो की गोहर बेगम ने बन बाया था उसी महल में परिवाजर का सुभारम किया इसके बारे में कर लेते हैं याद रखना भोपाल में, स्री पटेल बेगम्स और भोपाल लेडिस क्लब के तत्वाधान में, ये क्लब है लेडिस क्लब, स्री पटेल्स बेगम्स और भोपाल, लेडिस क्लब के तत्वाधान में आयोजित परी बाजार के सुभारम कारिक्रम को संभूधित कर रहे थे, उन पे हुआ है गोहर महल में हुआ है अगला कोश्यन है दसवे वाइब्रेंट गुजरात ग्लोवल समिट दो हजार चौबीस में मध्य पिदेश से किसने प्रतिनिद्टों किया मोहन यादब जो कि हमारे सीएम है चेतन कथ्यप जो कि सूक्ष लगूद्यम मंत्री है गोपाल भा इससे किसने प्रतिनिद्व किया तो मध्य पिदेश से प्रतिनिद्व किया है चेतन कश्यप ने सूक्षम लगू और मध्यमुद्धम मंत्री है ये चेतन कश्यप इनके प्रतिनिद्व में गुरुवार को मध्य पिदेश ने गुजरात के गानी नगर में महात्मा मंदिर स मतलब जो सूक्षू और लगू मध्यम विवाग है द्वारा कोरिया इंपोर्टेट एसोसियेशन के अंतरगत स्री ब्यूं कौन किम सहित संभावित निवेवसकों के साथ बैठक में प्रदेश के निरयातकों को सयोग देने पर ध्यान के इंद्रित किया गया मतलब जो कोरिया के जो निवेसक हैं इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने हमारे मध्यप्रदेश में मध्यप्रदेश पर गौर किया है मध्यप्रदेश पर ध्यान बता है मतलब वो इंट्रेस्टेड है हमारे मध्यप्रदेश में निवेस करने के लिए यह योजना चर्चा में रही थी इसलिए म को गिए इस्कूल शिंग्षा विवाग की इस्टार योजना को किसका सही Eugene पराप्त है भारत सरकार विष्व बैंग आयमाफ ये इश्राइल एक यजडियना है इसको विष्व विशुवेंक का सहयोग प्राप्त है किसका सहयोग प्राप्त है विशुवेंक का इसके बारे में पढ़ लेते हैं इसकूल सिक्षा विवाग की स्टार्स पर योजना केंद्र सरकारी की विशुवेंक से सहायता प्राप्त योजना है मतदक केंद्र सरकार को प्राप्त है इस यह राजस एवं पूझीगत दोनों सवरूब का है। इस योजना के तहट इन कारियों को किया जाता है, जो समगर सिक्षा अभियान के तहट नहीं कियेगा। इन कारियों में सिमेन की स्थापना, कमाड कांट, कंट्रोल सेंटर की स्थापना, सेक्ष्रिक सुधार प्रसिक्षन सामिल है और इस योजना में इस वर्ष 118 करोर 16 लाग रुपे का प्रावधान दखा गया है हाल ही में इंजीनियरिंग कॉलेज और वाले नगरों में कितने सीटर 76 बस बनाने का निर्ण लिया गया है तो पिछ्रा वर्ग, अल्प, संख्या, कल्या, राज्यो मंत्री हैं, किष्णा, गौर, भुपाल की इन्हों ने ये निर्णे लिया है कि जहां पर भी जिस भी नगर में इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, मेडिकल कॉलेज हैं, वहां पर 500 सीटर 16 वास का निर्मार किया जाएगा योजना निकाल रहे हैं, उसी की अंतरगत उनको काम करना है, ये भी फेक्ट याद रखीगा, पिछ्रा वर्ग, अल्प, संक्या, कल्या, राज्यो मंत्री कौन है, इन्हें पर स्वतंतर भार है, किष्णा गौर, एक और फेक्ट याद रखो, भौपाल गयस्तरास्दी एव पूनर विकाज भिवाग को भारत सरकार ने 126 करोड़ों पे दिये हैं, ताकि वो अपनी कचरे का निस्पादन कर सके, जैसे कि कोई योजना चर्चा में रहती हैं, तो मैं उसको बताती हैं, उसके important fact वही हम करने वाले हैं, आज केन वेतवा लिंक जो परियोजना है, वो च इस परियोजना को, केन वेतवा लिंक परियोजना को रास्टी परियोजना कब बताया, तो केन वेतवा लिंक परियोजना को रास्टी परियोजना 2009 में घोसित किया, इसके रिए कितनी रासी प्रदान की गई, 44,605 करोड रुपे की रासी इसमें प्रदान की गई है, केन वे कारदोरा 10% का निर्धारण कियाता है वर्तमान में अगर बात के जाए तो केंदरी ये जलसक्ती मंत्री कौन है गजंद्र सिंग सिखावत और मध्य पिदेश के जलसंसादन मंत्री कौन है तुलसी सिलावट फ्रेंड्स ये मेरे MPPSC Pre के नोट्स हैं बहुती सांदा नोट्स से इसमें टोटल आपको 11 बुकलेट दी जाती है और 11 बुकलेट में ही आपको जो सिलेवस आपको पता है 10 यूनिट में डिवाइड है तो इसी तरह 10 बुकलेट यूनिट वाइज ये तयार किये गई हैं बहु चाहे रोगोटिक्स हो चाहे अर्टिफिसल इंटलीजग्स हो इन सब ही टॉपिक को वर्ल लाइनर तरीके से कबर कियाे है जहां पर हम आपकी तैयारी कराते हैं जहां पर महत्पूल कोशन दिये जाते हैं महत्पूल कोशन के जाता है इसके अलावा ये है हमारे MPPSC Pre 2023 जो प्रेलिम्स के प्रेक्टिस सेट हर यूनिट को MCQ तरीके से कवर किया है और ये प्रेलिम्स का व्रमास्त्र है हर यूनिट के जैसे 10 यूनिट है तो हर एक यूनिट के 1000 बैस्ट निकाला गया है और इन यूनिट को बहुत सांदर तरीके से कवर किया है और उनको MCQ वेस में और इसके इसमें जितने भी पूर्व पेपर में आई हुए कोशन है उनको भी समाहित किया गया है तो आप हमारे प्रेलिम्स के नोट के साथ ये प्रेलिम्स का व्रमास्त्र भी लीजिएगा यूनिट 1 से 10 तक है ये 10,000 यूनिट प्रेलिम्स के जो हमारे मुख परिक्षा के नोट से वो 44 भुकलेट है इसमें 12 भुकलेट तीन नंबर की है और 5 और 11 नंबर की 32 भुकलेट दी जाती है 25 वाट्ट अप के गुरूप दिये जाते हैं तैयारी के लिए ये पूरा पैकेज है जो मेंस के नोट से वह हैं रिटन है प्रिश्न उत्तर श्रंखला में है फ्लोचार डिग्राम सहित है प्रिलिम्स और प्रक्टिस सेट के वारे में बता चुकि इस प्रिकार ये टोटल 58 भुकलेट आएंगी अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर मुझे वाट्स अप कर सकते हैं आपको वाट्स जो भी आप लेना चाहते हैं वो आप मुझे वाट्स अप कर सकते हैं अगला कुश्य ने भोपाल की क्रिकेटर है तमना निगम ये मध्यपदेश में भोपाल की क्रिकेटर है तमना निगम को किस क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया है तो हाली में इनको पांड़चेरी क्रिके के खिलारी है और भुपाल की है यह और पंड़ेचरी वुमेंस क्रिकेट टीम का इनको रफ्राज कप्तान बनाया है अगला है राजस्तर यह मोगली उससब का आयोजिन कहां किया गया तो देखो राजस्तर यह मोगली उससब हर साल आयोजित किया जाता है यह कहां किया जाता ह पेच रास्टी उद्यान में किया जाता है जो की सिवनी जिले में है पेच रास्टी उद्यान से अगर कोई राजमार्ग पूशे कौन सा गुजरता है तो एनेच चवालीस रास्टी राजमार्ग पेच रास्टी उद्यान से गुजरता है पेच रास्टी उद्यान की स्थाप आफे विष्विज्याले में वास्तु सास्त्र कॉर्स आरंब किया गया है तो जिवाजीою विष्विद्याले में वास्तु सास्त्र क्योर्स प्रानार्म की आज़े यह पहला 2 हु 23, 25 में आप से पूछे जिवाजी रवश्वध्याले की स्थापना हुई थी, जिवाजी रवश्वध्याले की स्थापना 1964 में हुई थी, याद रखेगा अब हम चलते चलते हल्वा प्रशन पढ़ते हैं बहुती सांदारी प्रशन रहते हैं पहला है सिंग्रॉली जिले के पिपरा में कोरंडम प्राप्त हुआ है तो आप से पूछेंगे कोरंडम कहां से प्राप्त हुआ है तो सिंग्रॉली में एक पिपरा नामक जगे है वहां से कोईडम प्राप्त हुआ है। इसके अलावा कोल वेड मीथेन कहां पाई जाती है। सहरूल जो कि हमारे मध्धपदेस का दस्वा समभाग या वा सबसे छोटा समभाग, एं्ध्रिसाइड कोईला सबसे इच्छा कोईला होता है। कोईली की जो प्रजातियां होती है। उसमें जो सबसे अच्छा कोईला होता है, वो कौन सा होता है, तो सबसे अच्छा कोईला एंथ्रेसाइट होता है, सबसे अच्छा कोईला सबसे अच्छा होता है, इसके अलवा मध्यप्रदेश में सबसे जादा कौन सा कोईला पाया जाता है, तो मध्यप्रदेश में टेलिग्राम फेस्बुक टुटर की लिंक मिल जाएगी जोईन कर लीजेगा आपको मेरे एक वाट्सप चैनल भी एजिकेवत अकांशा के नाम से उसको भी जोईन कर लीजेगा करेंट अफेर्स की पीडियाफ के लिए कमेंट वोक्स में लिंक डाल दूंगी इसके अलावा अ अकांशा Celebrana के नाम से बी है आप मुझे फ़ॉलो कर सकते फेस्बुक पर अकंशा स्रमा या क्सनाइटी पॉईंटी 200 से भी आप मुझे फोलो कर सकते हैं पी स्टुटर मेरा कांशा जो स्रेणी है जहां पर हीरे के भंडार मिले है तो छतरपूर के अंगोर छित्र में हीरे के भंडारों का पता चलाए गेरू के उत्पादन में कौन से स्थान प्रथा में? गेरू के उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान प्रथा में अब हम आज का प्रेशन देखते हैं मध्यप्रदेश में सरवादिक पसु कहां पर पाई जाते हैं तो मध्यप्रदेश में हुशंगावाज, सीधी, इंडौर, यरीवा इनमें से आपको बताना है कि मध्यपदेश में सरवादिक पसु संख्या में कहां पाई जाती है सब ही लोग कमेंट कीजेगा जो भी वीडियो देखते है आप सब्सक्राइब कीजेगा इसके अलावा जो लोग कोई कुशन नहीं आता वो गूबल कीजेगा गूबल करेके आंसर दीजेगा लिक आंसर जरूर दीजेगा ओके फैंस देंक यू